Hey everyone, welcome back to my YouTube channel. आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एक बढ़िया हेल्थ रिलेटेड वीडियो। सर्दियों की शुरुआत होते ही अक्सर हमारे शरीर में दर्द होना एक आम बात है। तो सबसे पहले अगर इस तरह की परेशानी आपको हो रही है या आपके घर में किसी को भी हो रही है तो आज का नुस्खा आप आजमा सकते हैं। अगर उम्र की बात की जाए तो भी ठंड बढ़ने के साथ साथ हड्डियों में दर्द, जोड़ों में दर्द, शरीर में अकड़न जैसी तकलीफ होने लग जाती है। और इसके साथ साथ आज के टाइम पे अधिकतर महिलाएँ अनीमिया की शिकार हैं। अगर आप भी उनमें से हैं, आपके शरीर में खून कम बनता है या फिर खून के थक्के जम रहे हैं या फिर खून की कमी हो रही है, अनीमिया के आप शिकार हो रहे हैं, तब भी आप इस नुस्खे को आजमा सकते हैं। अधिकतर देखा गया है कि उम्र के वजह ना हो तब भी शरीर में बहुत ज़्यादा सर्दियों में ऐंठन, जकड़न, सिर दर्द, back pain, कमर में दर्द तो होना आम बात बन चुकी है। पूरा दिन की सिटिंग जॉब भी इसका रीजन हो सकती है। और बड़े लोगों को तो अक्सर सर्वाइकल इशू भी बहुत ज़्यादा देखा जाता है। तो मौसम बदलने के साथ साथ अगर आपको, आपके परिवार में किसी को भी शरीर में ऐंठन, जकड़न, दर्द, घुटनों में दर्द, जोड़ों में दर्द की परेशानी बनी हुई है या फिर आपको आंखों की तकलीफ है, आंखों की रोशनी कम होती जा रही है, स्ट्रेन बहुत ज्यादा फील होता है, हमेशा सिर दर्द रहता है, आंखों के आसपास की जो मसल्स हैं उनमें Weakness आ रही है, तो चलिए करते हैं आज का एक घरेलू आसान सा उपाय। बहुत से घरेलू उपाय ऐसे होते हैं जिन्हें अगर हम लगातार इस्तेमाल करते हैं तो हमारी बहुत हद तक छोटी-छोटी बीमारियों से हमें आज़ादी मिल सकती है। सबसे बड़ी बात है दूध। दूध में होता है कैल्शियम, पोटेशियम, मैग्नीशियम और बहुत सारे ऐसे मिनरल्स जो हमारी हड्डियों को, हमारी आंखों को, हमारी मसल्स को, ब्रेन को स्ट्रॉन्ग करते हैं। तो दूध में कुछ ऐसी चीज़ों को आज मैं मिक्स करके एक बढ़िया सा हेल्थ ड्रिंक बनाऊंगी, एक ऐसा दूध बनाऊंगी जिसे अगर आप पूरी सर्दियां पी लेते हैं या फिर आप 15-20 दिन भी पी लेते हैं रोजाना दिन में एक ग्लास, एक ग्लास दूध था जिसको मैंने काट कर आधा ग्लास देखिए कर दिया है, तो अगर आप इतना भी पी लेते हैं ना तो बहुत फायदा होगा। ऑलरेडी मैंने पैन में एक ग्लास दूध ले लिया है और जो मैंने आपको ग्लास स्टार्टिंग में दिखाया है उतना भर कर मैंने ये ग्लास दूध का लिया था और उसको पहले हम उबलने देते हैं। साथ में मैं डाल रही हूँ इसमें दालचीनी। दालचीनी की लकड़ियां इस तरह से आप 2-3 डालें। दालचीनी एंटी इन्फ्लेमेटरी होने के साथ साथ हमारे शरीर में वात को खत्म करती है, शरीर में जोड़ों के घुटनों के दर्द को खत्म करती है। जो लोग हड्डियों की परेशानियां से झेल रहे हैं, मसल्स की Weakness को झेल रहे हैं, गठिया रोग रहता है, उनके लिए ये बहुत अच्छा है। साथ में ऐड कर रही हूँ थोड़े से सौंफ। सौंफ हमारे शरीर में पाचन शक्ति को बढ़ाते हैं। घुटनों का दर्द, घुटनों से कटकट की आवाज़ आना अधिकतर तब होता है जब हमारा पाचन ठीक से नहीं हो पाता, शरीर में हमारा विषैले पदार्थ बाहर नहीं निकल पाते, तब हमारी इस तरह की प्रॉब्लम आती है। तो ये आप चीज़ों को इस तरह से दूध में मिलाएं, अच्छे से मिक्स करें और दूध को उबलने दें। आप इसको आधा रहने तक एटलीस्ट दूध को उबालें, कड़ने दें, जिससे कि इसका सारा असर जो है दूध में आ जाए। इसके साथ आप इसमें एक और चीज़ ऐड कर सकते हैं जो भी हमारे शरीर के लिए बहुत अच्छा है, वो है हल्दी। हल्दी अगर आप कच्ची हल्दी डालना चाहें तो वो भी डाल सकते हैं, नहीं तो आप हल्दी का पाउडर भी इसमें ऐड कर सकते हैं। हल्दी में भी एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टी होती है, शरीर को गर्मी देती है और शरीर में हो रहे दर्द को और घुटनों के दर्द को, वात को ख़त्म करती है। इनफैक्ट ये जो मिल्क बनकर तैयार हो रहा है ये हमारा immunity बूस्टर का भी काम करेगा। आगे आने वाले मौसम में भी अगर आपको बहुत ज़्यादा कफ जमता है शरीर में, बहुत ज़्यादा गले में खराश की दिक्कत रहती है, उसके लिए भी ये बहुत अच्छा है। हाजमा सुधारना है तब भी बहुत अच्छा है। तो इस तरह से तीनों चीज़ों को आप दूध के साथ पकाइए और आपका एक ये बढ़िया दूध बनकर तैयार है। इसे आप किसी भी उम्र के बच्चे को दे सकते हैं। मैं इसमें कोई भी मीठा ऐड नहीं कर रही हूँ क्योंकि अक्सर जोड़ों की दिक्कत बड़े बुजुर्गों को होती है और उनको डायबिटीज़ की प्रॉब्लम भी रहती है। आप चाहें तो आप इसे बाद में आधा चम्मच शहद डाल सकते हैं, नहीं तो मिश्री डाल सकते हैं, नहीं तो फिर आपको अगर डायबिटीज़ का इशू है तो आप किसी भी तरह का मीठा जो है अवॉइड कर सकते हैं। बट मेरी मानिएगा इसमें चीनी मत ऐड करिएगा, दूध में चीनी डालने से उसके सारे पोषक तत्व खत्म हो जाते हैं। तो ये आपका एक बढ़िया पौष्टिक न्यूट्रिशन से रिच दूध बनकर तैयार है। इसको आप पूरी सर्दियां पीजिए, बड़े बुजुर्ग हैं तब लीजिए, छोटे बच्चे हैं तब दीजिए उनको, दिमाग तेज होगा, आंखें तेज होंगी, मेमोरी पावर बढ़ेगी, शरीर में स्ट्रेंथ आएगी। एक बढ़िया सा होम रेमेडी जो कि इन सर्दियों में आपके शरीर को तरोताज़ा करके रखेगा, कमर दर्द, हाथ पैर दर्द से आज़ादी दिलाएगा। वीडियो पसंद आया है लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा। फिर मिलती हूँ, बाय बाय।